Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो आपके sociology के थिंकर auguste comte से रिलेटेड है। उनकी बायोग्राफी हमने पढ़ ली है जो सेकेंड यूनिट की है पीजीटी के। तो अब उसी की सीरीज़ में हम ये concept को कवर करते हैं। law of three stage के जो concept है वो हमने कवर कर लिया है। आपने वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर विजिट करें क्योंकि वो इम्पॉर्टेंट भी है concept और एग्ज़ाम में पूछ भी लिया जाता है कि, और आपको वो समझना है कि law of three stage, law of three stages क्या है, तो उसे विजिट ज़रूर करें। ठीक है, तो चलिए आज का जो concept है आपका stages of thinking and social organisation. तो इसमें इन्होंने मानव के चिंतन के स्तर और सामाजिक संगठन की बात की है। यदि आपने law of three stage की नई वीडियो देखी तो ज़रूर देखें, क्योंकि उसे देख लेंगे तो आप इसे ईजिली समझ जाएंगे। ठीक है, तो सीक्वेंस से बनाते चलिए। पीजीटी का प्रिपरेशन चल रहा है और यूनिट वाइज हम चैप्टर को कवर कर रहे हैं, प्लस उसके एमसीक्यूज भी सॉल्व कर रहे हैं। तो फर्स्ट यूनिट हमारी कवर हो चुकी है, ये सेकेंड यूनिट है जिसमें हमने फर्स्ट थिंकर जो हमारे auguste comte हैं, जिन्हें हम फादर ऑफ sociology कहे कहते हैं, तो उनको कवर कर रहे हैं। उनकी बायोग्राफी कवर कर ली है, उनका जो फर्स्ट concept है law of three stage उसे हमने कवर कर लिया। ये सेकंड है तो इसे भी कवर करते हैं। इसके बाद जो हमारा विज्ञान की जो हायरार्की उन्होंने दी थी विज्ञानों की, उनको भी कवर करेंगे। ये सभी जो concept हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने नींव रखी है और इन्होंने कौन-कौन से concept, concept दिए हैं और किस किस आधार पर उसे पर वर्क किया है। तो ये बहुत जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी यही आधार बनेगा, इनके जो concept हैं वो आधार बनेंगे आगे के जो थिंकर हैं उसे समझने के। ठीक है, क्योंकि वैसे तो थिंकरों की अपनी अपनी बायोग्राफी रही है, अपने अपने concept रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक दूसरे से कुछ ना कुछ रिलेट करता रहता है कि को, कोई थिंकर किसी चीज़ को क्रिटिसाइज़ करता है तो किसी चीज़ का नया प्रतिपादन करता है। तो सीक्वेंस से ये क्लासिकल थिंकर भी हैं, तो हम सीक्वेंस से पढ़ते चलेंगे और अच्छे से concept को समझेंगे। चलिए तो देखते हैं मानव चिंतन की जो इन्होंने थिंकिंग बताई थी। तो हमने law of three stage में हमने कवर किया था कि चिंतन के तीन स्तर होते हैं। उन्हीं स्तरों की इन्होंने यहाँ पे बात की और कहा कि जो चिंतन है वो संगठन का भी आधार है। जो चिंतन उन्होंने law of three stage में बताया, उन्होंने बताया कि ये जो law of three stage के जो चिंतन है, स्तर हैं, वही स्तर मानव में जो संगठन एक organisation का कार्य करते हैं, ये महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं मानव चिंतन की उपयुक्त तीन अवस्थाओं में प्रत्येक से संबंधित एक विशेष प्रकार के सामाजिक संगठन का भी उल्लेख कॉम्टे ने किया। दूसरे शब्दों में कहें तो मानव चिंतन के स्तर और सामाजिक संगठन में एक प्रत्यक्ष संबंध है और इसीलिए मानव चिंतन के प्रत्येक स्तर पर एक विशेष प्रकार का सामाजिक संगठन पाया जाता है, जो कि ऐतिहासिक परिणामों के अनुसार निम्न प्रकार है। तो इसमें जो इन्होंने एग्जाम्पल दिया है, परिणामों के बारे में बताया है, वो आपके हैं इतिहास से रिलेटेड, क्योंकि जो हिस्ट्री थी उनकी, उसमें इन्होंने बताया कि किस तरीके से जो स्तर हैं वर्क कर रहे हैं संगठन बनाने में। तो इन्होंने बताया जब मानव ज्ञान धार्मिक अवस्था पर होता है तब प्रत्येक चीज़ की भांति सामाजिक जीवन और संगठन को भी ईश्वरीय इच्छा के प्रतिरूप माना जाता है। इस स्तर पर समाज का स्वरूप संबंधी उल्लेखनीय सिद्धांत ईश्वरीय सिद्धांत होता है। इसके अनुसार समाज की उत्पत्ति और अस्तित्व ईश्वर की इच्छा से होते हैं। इसी कारण राजनीतिक सत्ता ईश्वरीय अधिकार पर आधारित होती है। जिस प्रकार एक राजा जब अपनी गद्दी पर बैठता है तो प्रजा उसकी बातों को, उसके कहे हुए शब्दों को ईश्वरीय रूप समझ के, ईश्वरीय आवाहन समझ के एक्सेप्ट कर लेती है। उसमें एक मतभेद या कुछ भी मतलब नहीं करती, क्रियाकलाप नहीं करती। वो राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि मानती है। जैसे वो कहता है, जो भी कहता है, उसका अनुसरण जो जनता है करती है। तो ऐसा इन्होंने जो आप auguste comte जी हैं, इन्होंने कहा कि इस तरीके से जो स्तर पहला है वो हमारे समाज में संगठन का कार्य करता है। क्योंकि पहले जो राजा होते थे ईश्वरीय सत्ता को मानकर कि जो राजा है वो ईश्वर का प्रतिरूप है, जो राजा है राजा को ही ईश्वर मान लिया। कहने का मतलब कि राजा है, राजा जो कहेगा वो कर, कार्य करेंगे और वो ही सही है, उसमें कोई मतभेद भी नहीं करते थे। तो ये बात auguste comte ने इस रूप में कही, फर्स्ट स्टेज में जो इन्होंने चिंतन का बताया। सेकंड में इन्होंने तत्व, तात्विक स्तर के बारे में बताया कि जो सामाजिक संगठन और राजशक्ति के स्वरूपों में परिवर्तन होता है, जो सेकंड स्टेज है, जो तात्विक स्तर के बारे में बताया, उसमें बताया कि ईश्वरीय अधिकार की अवधारणा को त्याग कर लोग प्रकृति अधिकार को अपना लेते हैं और इसी के आधार पर मनुष्यों का राजनीतिक संबंध निर्धारित तथा नियमित होता है। इस स्तर का जो सामाजिक संगठन होता है प्रथम स्तर से अधिक प्रगतिशील होता है, मतलब उससे ज़्यादा प्रगतिशील होता है, जो पहला स्टेज होता है। इस स्तर पर राजकीय शक्ति की निरंकुशता सत्ता घट जाती है। जैसे राजा शासकी जो जनता थी, राजा को ही सब कुछ मानती थी, तो राजा हो जाता है निरंकुश। तो जैसे हमारे फ्रांस की क्रांति जो लुई सोलहवां थे, तो कैसे हो गए थे, निरंकुश हो गए थे। इसके कारण जनता में क्या हो गया, आक्रोश हो गया। राजा जनता के बारे में विषय में कुछ भी नहीं सोच रहा था। तो इसी तरीके से जो सेकंड स्टेज है जिसमें दोनों चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। एक तो हमारा ईश्वरीय सत्ता भी रहती है। ईश्वरीय क्या, चलिए इसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम डिटेल में बताते हैं। और उसके स्थान पर व्यक्तिगत स्वतंत्रता की अवधारणा का भी बीजारोपण होता है। परंतु चूंकि सा स्वतंत्रता प्रत्येक व्यक्ति के लिए नवीन होती है, इस कारण दुरुपयोग होना स्वाभाविक है। फलस्वरूप इस स्तर में भूतकाल के अनेक अंधविश्वासों के नष्ट होने और वैज्ञानिक स्तर के एक प्रारंभिक नींव पड़ने पर भी रक्तपात और वै और अराजकता का ही बोलबाला रहता है। इस स्तर पर पुरोहितवाद का भी विकास होता है। तो इसमें इन्होंने बताया कि जो सेकंड स्टेज है हमारी तात्विक की, इसमें विज्ञान और जो ईश्वरीय सत्ता है दोनों का मिश्रण हो जाता है। कहने का मतलब जो बुराइयां होती हैं, अंधविश्वास होते हैं, वो तो नष्ट होते हैं और विज्ञान भी आता है। जैसे एक व्यक्तिगत स्वतंत्रता हो जाती है तो लोग अपने तर्क के माध्यम से अपनी बात को रखते हैं, व्यक्तिगत अलग-अलग। अब एक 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 के हाथ में सत्ता नहीं होती है, अब सत्ता जो होती है धीरे-धीरे अलग-अलग हाथों में आ जाती है। तो सत्ता को चलाने के लिए कई लोगों का जो होता है उसमें भागीदार होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने बताया। लेकिन इसके साथ-साथ क्या होता है, वैज्ञानिक स्तर भी आता है और एक दोनों का मिश्रण होते हुए एक नवीन जो युग है या आरंभिक युग पढ़ने वाला भी होता है और रक्तपात और अराजकता का भी बोलबाला होने लगता है। क्योंकि जब इंसान व्यक्तिगत रूप से ही अपने अपने बारे में सोचने लगे कि अपना अपना ही काम करने लगेंगे तो उसमें क्या होगी, अराजकता भी फैलेगी। तो इसका भी एक इन्होंने बताया कि जिस तरीके से पुरोहितावाद हो गया तो उसका विकास हुआ, तो इसी स्तर पर हुआ। सत्ता राजा के हाथ से तो चली गई कि यहाँ राजा ईश्वरी है, जो भी कहता है सब वही सही है, लेकिन अब यहाँ पे ये बात नहीं आई। अब यहाँ का जो सेकंड स्टेज उन्होंने law of three stages में बताई, उसको यहाँ पे उन्होंने इंक्लूड करते हुए कहा कि हाँ अब चीज़ें हैं, अब समझ में आने लगी, लोग अपने अपने तरीके से करने लगे। लेकिन इसमें क्या हुआ, पुरोहित जो इंसान ज़्यादा ऊंची पद पे है तो उसने क्या किया है, निचले तबके के लोगों को कुछ नहीं देखा, उसकी बातों को, उसकी वैल्यूज़ को मतलब कमतर आंका। तो ये चीज़ें अराजकता के अंतर्गत आने लगी कि लोग एक दूसरे को कुछ समझ ही नहीं रहे, अपने अपने में ही चलने लगे, इस तरीके से। थर्ड जो स्टेज उन्होंने बताई, थर्ड स्टेज में क्या बताया इन्होंने? बताया कि प्रत्यक्ष रूप से, जैसा कि हमने law of three stage में पढ़ा था कि प्रत्यक्ष रूप से उन्होंने बात की थी कि वैज्ञानिक जो पद्धति है उसे फॉलो किया जाए, प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन विश्लेषण करके उस चीज़ का पता लगाया जाए जो चीज़ सामने घटित हुई है। तो इसको इन्होंने बताने के लिए बताया कि प्रत्येक पहले के दो स्तरों से बहुत अधिक भिन्न है। उपयुक्त दो जो अवस्थाओं में समाज अवस्था या सामाजिक संगठन का आधार या तो आध्यात्मिक विश्वासों या अभौतिक जो अभौतिक प्रणालियाँ होती हैं, परंतु इस तीसरे स्तर पर व्यवस्था का आधार जो हो गया वैज्ञानिक या निरीक्षण, परीक्षण और प्रयोग की व्यवस्थित कार्यप्रणाली होती है। तो ये जो थर्ड स्टेज है वो pratyakshvad से या कहें तो pratyakshvad पर ही आधारित है। पहले क्या करते थे, तीनों को हम एक साथ समझ लें ताकि आपका जो डाउट है क्लियर हो जाए। पहले इन्होंने क्या कहा कि पहले स्टेज में इन्होंने बताया कि जो एक राजा है, राजा का कार्य जनता का एक ईश्वरीय प्रतिनिधित्व है कि हाँ राजा ही समझ लो ईश्वर है, राजा भगवान के द्वारा भेजा गया एक दूत है, या जो संसार में राजा है वही सर्व सर्वे सर्वा है और जो राजा कहे वो जनता बिना सोचे समझे मानने लगती है। ये पहले स्टेज का है। सेकंड में क्या होता है, जो राजा है वो अब सत्ता केवल एक उसी की सोच पे नहीं आधारित होती है, अलग-अलग डिवाइड होने लगती है, अलग-अलग व्यक्तियों के हाथ में हैंडओवर हो जाती है। ठीक है, जैसे उसमें हमारे क्या होते हैं, इन्होंने बताया कि पुरोहित जो होते हैं, पुरोहितवाद उपस्थित हो जाता है, जिसमें जो जिसके पास अधिक धन है या कहें ऊंचे पद पे है वो क्या करता है, जमीन जो निचले तबके के किसान मजदूर उन चीज़ों उन लोगों को कोई वैल्यूज़ नहीं देता। तो इससे क्या होता है, अराजकता फैलती है, वो एक दूसरे में अहम की भावना आती है, रक्तपात होने लगता है। ये चीज़ बताई इन्होंने। थर्ड में इन्होंने बताया अब ये कुछ नहीं चलने वाला है, प्रत्यक्ष रूप से देखिए जो सही चल रहा है, जो सही है उसे समझिए, उसका निरीक्षण करके परीक्षण करके उसे उस गद्दी पे बिठाइए। ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने बताया। ये कुछ और नहीं है जो ये कंफ्यूज हो आप कि stages of thinking and social organisation क्या है। तो ये जो law of three stage है उसी का एक मिश्रण रूप है, उसी को एक पॉइंट आउट करते हुए जो आपके auguste comte हैं इन्होंने बताया है पुराने जो आपकी हिस्ट्री है उससे एग्जाम्पल देते हुए कि संगठन किस तरीके से बना थिंकिंग के आधार पर।
तो ये एक अच्छी चीज़ भी है। इसी की जो थिंकिंग के आधार पर लोगों को संगठित करने का कार्य law of three stage ने किया है। ठीक है, अब हम समझेंगे pratyakshvad. ठीक है, auguste comte का pratyakshvad kya hai इसको जान लेते हैं। कॉम्टे को pratyakshvad का जन्मदाता कहा जाता है। कॉम्टे जी को pratyakshvad का क्या कहा जाता है? जन्मदाता कहा जाता है। आपको अनेक अवधारणाएं प्रत्यक्षवादी सिद्धांत पर आधारित हैं, लेकिन स्पष्ट रूप से कहीं इन्होंने उल्लेख उल्लेखन नहीं किया है इस चीज़ का कि इन्होंने pratyakshvad के आधार पर अपने जो सिद्धांत हैं दिए हैं। लेकिन इनके जो सिद्धांत हैं उनको समझकर कई विचारकों ने इस मत का पता लगाया है और इन्होंने ये जो टर्म दिया है pratyakshvad, तो ये तो इन्होंने दिया ही है। चलिए इसको देख लेते हैं इन्होंने इस टर्म के माध्यम से क्या डेफिनेशन और क्या बताने की कोशिश की है। तो कॉम्टे जी हैं जो, कॉम्टे ने के अनुसार pratyakshvad का अर्थ होता है वैज्ञानिक है और उसका विचार है कि समग्र ब्रह्मांड जो है अपरिवर्तनीय प्राकृतिक नियमों द्वारा व्यवस्थित तथा निर्देशित होता है और यदि इन नियमों को हमें समझना है तो हमें क्या करना होगा, वैज्ञानिक विधियों के माध्यम से समझ सकते हैं। इसमें धार्मिक या तात्विक आधारों पर नहीं समझा जा सकता। ये तो निरीक्षण, परीक्षण, प्रयोग और वर्गीकरण पर आधारित है। वैज्ञानिक विधियों के द्वारा न केवल प्रकृति, न केवल विधियों के द्वारा सब कुछ समझा जाए, समझा और उसे ज्ञान प्राप्त करना चाहिए या करना है। pratyakshvad का सीधा सिंपल सा मतलब यह है, प्रत्यक्ष रूप से किसी चीज़ को देखकर अवलोकन करना, विश्लेषण करना, उसका निष्कर्ष निकालना और उस परिणाम पर पहुंचना है। ठीक है, ये सिंपल सी डेफिनेशन है जिससे आपको उसका पूरा ओवरव्यू मिल जाता है कि pratyakshvad शब्दों से ही हम स्पष्ट होता है कि प्रत्यक्ष सीधा साक्ष्य रूप से किसी चीज़ को देखना। ठीक है, तो इनकी ये डेफिनेशन है और इसी के आधार पर इन्होंने pratyakshvad को बताया। ठीक है, और इन्होंने कहा कि pratyakshvad जो है कल्पना और ईश्वरीय महिमा के आधार पर नहीं है। एग्जाम में कभी-कभी ये कोटेशन आ जा सकती है कि कल्पना और ईश्वरीय महिमा के आधार पर pratyakshvad नहीं है या pratyakshvad कल्पना और ईश्वरीय महिमा के आधार पर नहीं है। ये कोटेशन किसकी है? तो ये आपकी auguste comte की है, आपको याद रखनी है। एक हमारे थिंकर हैं जो इन्होंने डॉक्टर बिन बिंजेस जो हैं, इन्होंने आ, कहा कि जब इन्होंने auguste comte ने ये concept दिया pratyakshvad, तो इस पे इन्होंने टिप्पणी की और बताया कि ये ऐसे ही है। pratyakshvad का इनका मतलब ये था। तो इन्होंने टिप्पणी करते हुए कहा कि जो auguste comte हैं, इन्होंने इस pratyakshvad को जो दिया है बहुत ही बारीकी से इस concept को दिया है। तो उन्होंने बताया कि जिस तरीके से एक मरीज है जिसने संखियाँ खा ली हैं, संखियाँ खा ली हैं तो फिर क्या हुआ, डॉक्टर आता है तो संखियों का पता लगाने कैसे लगाएगा? एक मरीज है समझ लीजिए जिसने संखियाँ खा ली है, जिसकी वजह से वो क्या हो गया है, बीमार हो गया है, संखिया खाने से खाकर वो बीमार हो गया है। तो इस घटना की व्याख्या धर्मवादी क्या करेंगे, तत्वज्ञानी और वैज्ञानिक और प्रत्यक्षवादी क्या करेंगे? तीनों ही अलग-अलग ढंग से उसका निरीक्षण परीक्षण करेंगे। संख्या खा ली, व्यक्ति मरीज था और धीरे-धीरे वो क्या गया, संख्या खा के वो मर गया। अब उसका, अब मरे हुए व्यक्ति का ये पता लगाने के लिए कि वो किस कारण मरा है, तो अलग-अलग, जैसे धर्म, धर्मवादी उस चीज़ का मत कुछ और देंगे, तत्वज्ञानी कुछ उस, उसी व्यक्ति को देखकर कुछ अपन, अपने मत के अनुसार, अपने विचारधारा के अनुसार, अपने प्रोस्पेक्टिव के अनुसार उस चीज़ को देखेंगे और बताएंगे। वैज्ञानिक अपने तरीके से देखेगा, प्रत्यक्षवादी। तो ऐसा इन्होंने कहा कि इन तीनों चारों के विचार क्या होंगे, अलग-अलग होंगे। धर्मवादी उस व्यक्ति को मर, मर जाने का को जो ईश्वरी विधान है वो मानकर कहेगा कि ये भैया ईश्वर की इच्छा थी, इस वजह से मर गया। इसके विपरीत एक तत्वज्ञानी क्या कहेगा कि ये मिलन और विछोह का एक स्वाभाविक नियम है और मृत्यु एक ऐसा अंतिम विछोह है जिसमें विछुड़न फिर नहीं मिल जाता। तो ऐसा ये कहेंगे। किंतु इसी मृत्यु के संबंध में एक वैज्ञानिक क्या मत देगा, वो कहेगा कि कार्य प्रणाली उपयुक्त दोनों मतों के से भिन्न होंगी। एक डॉक्टर यह कहेगा कि यह व्यक्ति संखिया खाकर मर गया है, तो डॉक्टर मृतक व्यक्ति का स्वयं जाकर वास्तविक क्या करेगा, निरीक्षण करेगा, परीक्षण करेगा और फिर उस निष्कर्ष पे पहुंचेगा। तो यही बात इन्होंने कही एग्जाम्पल देके कि इसको ईजिली समझिए। तो यही है कि डॉक्टर जिस तरीके से वास्तविक रूप से उसे निरीक्षण परीक्षण के माध्यम से समझता है, उसी तरीके से उसे ही pratyakshvad कहते हैं। चलिए अब देख लेते हैं pratyakshvad की जो प्रणाली है कि ये इसका सीक्वेंस क्या है कि हम pratyakshvad को किस सीक्वेंस में समझें। तो इन्होंने बताया कि अध्ययन के लिए एक विषय पहले चुनें, फिर उसका अवलोकन निरीक्षण द्वारा उस विषय से संबंधित प्रत्यक्ष होने वाले समस्त तथ्यों को एकत्र कर लें। फिर क्या करें, तथ्यों का विश्लेषण करके सामान्य विशेषताओं के आधार पर उसका वर्गीकरण करते हुए आगे बढ़ें। उसके बाद उसी विषय से संबंधित कोई निष्कर्ष निकालते हैं। निरीक्षण परीक्षण वर्गीकरण की यही नींव होती है।
ठीक है, ये सीक्वेंस है कि हम एक विषय पहले चुनते हैं, फिर विषय का अवलोकन करते हैं और निरीक्षण करते हैं, फिर उसी से संबंधित जो भी सामग्रियाँ होती हैं, तथ्य होते हैं, उसे पहले कलेक्ट करते हैं, फिर उसका विश्लेषण करते हैं, उस सामग्रियों का भी विश्लेषण करते हैं, फिर उसमें जो विशेषताएँ होती है उसका वर्गीकरण करते हैं, विशेषताएँ उसका वर्गीकरण करते हैं, फिर उसके बाद क्या होता है, फिर निष्कर्ष पे पहुंचते हैं और इस निष्कर्ष का आधार क्या होता है, हमने पहले चीज़ों को निरीक्षण करा, परीक्षण करा, फिर वर्गीकरण करके उसको डिवाइड कर दिया। तो यही नींव का आधार बनती है। pratyakshvad की कुछ विशेषताएं हैं। pratyakshvad कुछ निश्चित सामाजिक नियम होते हैं, इसमें यथार्थ ज्ञान होता है, काल्पनिक ज्ञान के आधार पर नहीं, वास्तविक ज्ञान के आधार पर ये वर्क करता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाया जाता है इसमें। वैज्ञानिक कार्यप्रणाली होती है कि इसे किस किस सीक्वेंस में वर्क करना है, किस तरीके से इसे आगे प्रोसीजर करना है, तो इस चीज़ को ये वैज्ञानिक प्रणाली के अंतर्गत आता है। प्रत्यक्ष ना होने वाली घटनाओं से असमृद्ध है। धर्म और विज्ञान का संवहन है ये। auguste comte के अकॉर्डिंग धर्म और विज्ञान का संवहन है ये, सामाजिक पुनर्निर्माण का साधन है ये। और एक इन्होंने pratyakshvad का जो रूप बताया है, एक धार्मिक रूप भी बताया है, ठीक है। और pratyakshvad के तीन विभाजन भी बताए इन्होंने, तीन विभाजन किए हैं pratyakshvad के, विज्ञानों का दर्शन, वैज्ञानिक धर्म और नीति शास्त्र, प्रत्यक्ष राजनीतिक शास्त्र, ठीक है। इन्होंने जब ये pratyakshvad का एक धर्म के रूप में प्रयोग किया तो इसमें जो आपके जे एस मिल थे, इन्होंने कहा कि जो auguste comte हैं वे स्वयं pratyakshvad के जन्मदाता जरूर हैं, लेकिन ये खुद स्वयं जो हैं प्रत्यक्षवादी नहीं रहे, क्योंकि इन्होंने धर्म और मानव को एक साथ जोड़ दिया, वैज्ञानिक पद्धति को और धर्म की पद्धति को एक साथ मिला के बात करी। तो इन्होंने जो J S John Stuart Mill हैं, उन्होंने कहा कि जो पॉजिटिव फिलॉसफी इन्होंने लिखी थी आपके auguste comte ने, इसे लिखकर इन्होंने बहुत सी चीज़ों को, जो वैज्ञानिक स्थिति थी, वैज्ञानिक जो आधार इन्होंने स्तर को बताया था, वो उसमें खुद स्थिर नहीं रह पाए। कॉम्ट अपने को केवल मात्र एक वैज्ञानिक रूप में ही प्रस्तुत नहीं करना चाहते थे, अपितु उनका उद्देश्य बौद्धिक और नैतिक एकता के आधार पर समाज का संगठन करना था। यह एकता ज्ञान के बिना संभव नहीं। इस कारण समाज का संगठन ज्ञान के दृढ़ता आधार पर होगा और ज्ञान ये प्राप्ति प्रत्यक्षवादी सिद्धांतों के आधार पर संभव है। तो ऐसा ही उनका मानना था। प्रत्यक्षवादी कार्यप्रणाली से जिस ज्ञान की प्राप्ति होगी वह ज्ञान वास्तविक ज्ञान होगा और उसी आधार पर संपूर्ण मानवता का एक सूत्र में बनेंगे। तो इन्होंने धर्म को प्रत्यक्ष रूप से देखा और उन्होंने कहा यदि धर्म को बांधे रखना है, धर्म को एकता के सूत्र में या संगठन के रूप में बांधे रखना है, तो हमें प्रत्यक्षवाद के आधार पर मानवता का को समझना होगा। ठीक है, तो इन्होंने प्रत्यक्षवाद को लोगों के ज्ञान की वृद्धि और उसके साथ आधार पर नैतिक एकता पनपने में सहायक हो, होता है ऐसा कहा। उनके दृष्टिकोण के अनुसार प्रत्यक्षवाद मानव कल्याण का एक आधारभूत कारक है और सच्चे अर्थ में धर्म का भी जो समर्थक, जो सार्थक उद्देश्य है वो मानव कल्याण ही है, ऐसा इनका मानना था। प्रत्यक्षवाद मानवता का एक ऐसा सच्चा धर्म है जो अपने संबंध या अपना संबंध अलौकिक शक्ति से उतना नहीं जोड़ता जितना बौद्धिक और नैतिक एकता के आधार पर सामाजिक संगठन और प्रगति से जोड़ता है। तो ऐसा ही auguste comte का मानना था। auguste comte ने कहा कि जो प्रत्यक्षवाद है उसका जो वैज्ञानिक मत है वो ये है कि समस्त मानव समाज का, विशेषकर यूरोप के समाजों का या राष्ट्रों का भौतिक, बौद्धिक, नैतिक कल्याण करना है। इस उद्देश्य की प्राप्ति विशेष प्रकार के निर्देशन तथा शिक्षा के द्वारा ही होगी। तो इस तरीके से इन्होंने प्रत्यक्षवाद को तीन आधार में डिवाइड कर दिया, विज्ञानों का दर्शन, वैज्ञानिक धर्म और नीति शास्त्र, प्रत्यक्ष राजनीतिक शास्त्र। तो प्रत्यक्ष राजनीतिक शास्त्र से आपको सीधा सा आपको पता लग रहा होगा कि इसका जो इन्होंने नैतिक उद्देश्य बताया, इन्होंने बताया कि सुव्यवस्था इसका आधार है और प्रगति इसका ध्येय, कोटेशन बन जाता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा कि इन्होंने दूसरों के प्रति जीवित रहो ऐसा कहा। नैतिक आधार ये है धर्म का। राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में इन्होंने ये बात कही कि हिंसात्मक प्रणाली का बहिष्कार करता है प्रत्यक्षवाद, प्रेम इसका सिद्धांत है, सुव्यवस्था इसका आधार है और प्रगति इसका ध्येय है। नैतिक दृष्टि से इसका जो नियम है वो ये है कि दूसरों के लिए जीवित रहो। ठीक है, तो ये इन्होंने कहा। आगे जो वैज्ञानिक धर्म और नीति शास्त्र के बारे में इन्होंने बताया, तो इन्होंने कहा कि जो धर्म है प्रत्यक्ष धर्म का कोई संबंध किसी अलौकिक शक्ति से नहीं है, यह तो समस्त जो मानव है, मानव का धर्म है। तो क्वेश्चन यदि आ जाए कि मानव का धर्म किसने दिया है, कॉन्सेप्ट किसका है, या ये जो टर्म है किसने यूज़ की है, तो ये आपके auguste comte हैं। pratyakshvad के नैतिक नियम संक्षेप में इस प्रकार, दूसरों की सेवार्थ अधिक से अधिक उपयुक्त होने के लिए शारीरिक, बौद्धिक और नैतिक उन्नति है, ऐसा इन्होंने वैज्ञानिक धर्म और नीतिशास्त्र के आधार पे बताया। विज्ञानों का दर्शन के बारे में इन्होंने क्या कहा? विज्ञानों का दर्शन के इन्होंने बताया कि जो इसका सारत्व तो यह है कि अपने भाग्य या स्थिति के सुधार या उन्नति के लिए मनुष्य को अपने परिश्रम या प्रयत्नों पर भरोसा करना चाहिए। इस दर्शन के अंतर्गत निम्न जो विज्ञान थे उनके समन्वयन किया था, वो हायरार्की भी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। गणित शास्त्र को और फिर नक्षत्र विज्ञान को, पदार्थ विज्ञान को, रसायन शास्त्र को, प्राणी शास्त्र को, समाज शास्त्र को और नीति शास्त्र को इन्होंने इस तरीके से इन्होंने इन सब विज्ञानों को समावेशित करते हुए विज्ञान का दर्शन बताया। ठीक है, तो ये थे आज के हमारा जो कॉन्सेप्ट दो, pratyakshvad और आपका मानव चिंतन के स्तर और सामाजिक संगठन। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं। नेक्स्ट जो हमारे जो कॉन्सेप्ट है आपका विज्ञानों का संस्तरण है, हायरार्की ऑफ साइंसेस, तो इसे ये कॉन्सेप्ट क्या है sociology में, auguste comte का काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम जो कवर करेंगे कि जो सीक्वेंस उन्होंने दिया था, हायरार्की दी थी, स्तरीकरण किया था जो विज्ञानों का, कि किस सीक्वेंस में किया था और क्या इसका जो सीक्वेंस पढ़ने का आधार उन्होंने क्या बताया, क्या बताते हैं, इस कॉन्सेप्ट को भी समझेंगे। साइड बाय साइड हम ये भी समझेंगे कि ये जो हायरार्की इन्होंने दी है, इस हायरार्की का एक उनको उन्होंने दो पक्ष भी बताए थे कि इसमें एक इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर का दोनों चीज़ों को बताया था, तो वो भी कवर करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रिए ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। Thanks for watch.